हेलो दोस्तों, मैं हूं रवि। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सुबह खाली पेट कौन-कौन से फल खाए जा सकते हैं। ऐसे तो फल फायदेमंद होते हैं, लेकिन ज़्यादा फायदा लेने के लिए हमें कौन-कौन से फल सुबह में खाली पेट में खा सकते हैं, इसी बारे में इस वीडियो में जानेंगे। इस वीडियो में पांच फल के नाम बताए गए हैं जिसका सेवन आप कर सकते हैं। नंबर एक पर आता है सेब। सेब में फाइबर, विटामिन सी और भी कई तरह के पोषक तत्व होते हैं जो पाचन को सुधार करते हैं और शरीर को ऊर्जावान रखते हैं। आपको एक सेब खाली पेट में जरूर सेवन करना चाहिए। नंबर दो पर आता है केला। केला में पोटेशियम, विटामिन सी और फाइबर होते हैं जो पाचन को सुधारने में मदद करते हैं और आपको पेट संबंधी समस्याओं को कंट्रोल करता है। आप केला को जरूर सुबह में सेवन करें, संभव हो तो खाली पेट लें, नहीं तो नाश्ते के साथ तो जरूर लें। दो केला आप ले सकते हैं। नंबर तीन पर हम बात करेंगे पपीता। पपीता में पाचन एंजाइम्स, विटामिन सी और फाइबर होते हैं जो आपके पाचन को सुधारते हैं और आपको संक्रमण रोगों से लड़ने की क्षमता बढ़ाता है, पेट संबंधी संक्रमण से बचाता है। नंबर चार पर आता है संतरा। संतरा विटामिन सी का अच्छा स्रोत है जो रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत बनाता है। इसे आपको अपने डाइट में जरूर शामिल करना चाहिए। नंबर पाँच पर आता है अनार। अनार में एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन सी, फाइबर होते हैं जो शरीर को स्वस्थ रखने में मदद करता है और आपके हृदय को हेल्दी रखता है, हृदय स्वास्थ्य को बेहतर बनाता है। दोस्तों, यह जो पांच फल है ये आप सुबह खाली पेट जरूर लें। ये सारे आप पेट संबंधित समस्याओं को दूर करेंगे, क्योंकि पेट ठीक रहेगा तभी जाकर आप जो खाना खाएंगे वो आपके शरीर में लगेगा, आपके शरीर के ऊपर दिखेगा। तो सबसे पहले जरूरी है कि हम फाइबर युक्त भोजन करें, जो आपके सेब में है, केला में है, पपीता में है। आपके पेट को बेहतर रूप से साफ करेंगे, आपके पेट में मैला नहीं रहेगा, आपको कब्ज नहीं होगी, गैस नहीं बनेगी, अपच नहीं होगा और आपका पेट बिल्कुल स्वस्थ रहेगा। और उसके बाद आप बिल्कुल स्वस्थ रहेंगे, हेल्दी रहेंगे। आपके चेहरे के ऊपर दिखेगा जो आपने खाया है। दोस्तों, सबसे पहले पेट को सही करने की जरूरत है हमें। आप ज्यादा से ज्यादा अपने भोजन में फाइबर युक्त आहार लें। दोस्तों, बाजारू सामान खाने से बचें। आपका कोई भी सवाल हो या फिर सुझाव हो तो आप हमारे साथ जरूर शेयर करें। यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, जरूरतमंद लोगों के साथ शेयर कीजिए और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हेल्थ से जुड़ी हुई जानकारी, दवाओं से रिलेटेड बहुत सारे इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाए। दोस्तों, आपसे फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में। यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।